हेलो इस्टुडेंट्स इस पार्ट 10 अफ दी चेप्टर इंट्रोडक्शन तू ट्रिगोनोमेट्री आफ क्लास 10th मैथेमेटिक्स इन इस वीडियो वी सेल वर्क आउट सम क्वेशन अन ट्रिगोनोमेट्री आइडनितिटीज कुछ और ग्वेशन लेंगे हम जो ट्रिगोनोमेट्रीक आइडनितिज से सौल्व होते हैं इसमें basically जो proof वाले question है जिने में prove करना होता है ऐसे question हम इसमें करेंगे जैसे ये question देख रहे हैं आप ये हमें prove करना है कि cose upon 1 plus sine plus 1 plus sine upon cose ये जो है वो 2 sec 1 equal है इस तरह के question हम जितने ज्यादा करते हैं उतना ही इस तरह के questions करने का अभ्यास हमारा बढ़ता जाता है और हम ये भी जान पाते हैं कि जो trigonometric identities है उनको हम किस तरह से काम में लेते हैं तो इसमें हम left hand side में जो भी part है उसको हम solve करेंगे और right hand side में जो है उसको लाने कोशिश करेंगे क्योंकि left hand side complicated है तो complicated को solve करके easy part तक पहुचना असान होता है तो left hand side में जो भी दिया हुआ है उसमें sine और cos अल्रेड़ी पहले सी बने हुए है तो simplified ही है हम इसमें सबसे पहले LCM ले लेते है LCM में ये 1 plus sine A into cos A ये हो गया है अब 1 plus sine A से divide किया तो ये cos A आएगा cos A से इसको multiply किया तो हो गया cos square A प्लस यहाँ cos A से divide किया तो 1 plus sine A 1 plus sine A उपर भी है तो 1 plus sine A का whole square हो गया तो left hand side को solve करने पर ये सारा है इसके बाद हम इसको और simplify कर लेते हैं ये हो गया cos square A plus इसको open करते हैं A plus B का whole square formula apply करते हैं तो A plus B का whole square होता है वो होता है Square of first term plus square of second term plus twice the product of first and second term तो A plus B का whole square is equal to A square plus B square plus 2AB तो ये formula हम ये apply करते हैं 1 plus sine A whole square में तो square of first term यानि 1 का square तो 1 हो गया plus square of second term तो ये sine square A हो गया और twice the product of first and second term तो 2 sin A into 1 तो sin A हो गया है divided by यहां हमारे पास आ रहा है 1 plus sin A into cos A इसके बाद हम यहां cos square A plus sin square A यहां तो दिख रहा है आपको यह cos square A plus sin square A यह पूरा 1 हो जाएगा तो यह 1 और A की यह 1 यहां पर है तो 2 हो गया तो 2 plus 2 sin square A 2 plus यह तो 2 हो गया और 2 plus 2 sin A होगा यह जो है यह 2 sin A हो गया और upon में है 1 plus sin A into cos A और इसमें जो 2 है यह इस तरह से होगा कि यह तो 1 है और यह cos square A plus sin square A 1 हो गया तो 1 plus 1 2 तो 2 plus 2 sin A तो 2 यहां common आ रहा है यह हो गया 1 plus sin A divided by 1 plus sin A into cos A और जो 1 plus sin A है यह numerator में भी है और denominator में भी है तो cancel out हो रहा है और इसके अलावाद जो cos 1 upon cos A होता है वो sec A हो जाता है तो यह 1 upon cos A हो गया sec A तो यह बन गया 2 sec A और 2 sec A ही right hand side में आप देख रहे हैं तो यह right hand side हमने obtain कर लिए तो इस तरह से यह problem solve हो जाती है तो यह हमने क्या किया कि जो left hand side है वो sin cos में पहले से converted थी तो हमने क्यों उसका LCM लिया और जो holy square बन रहा है उसको open किया फिर यहां identity हमें नजर आ रही है कि हम apply कर सकते हैं तो cos square A plus sin square A को 1 लिख दिया और one plus sin A यह दोनों में common and numerator और denominator दोनों में उसको cancel out कर दिया और cos A का जो reciprocal वो sake A होता है तो इस तरह से जो है यह two sake A में convert हो गया है जो कि right hand side है अब next question लेते हैं यह है कि 10 theta upon one minus 4 theta plus 4 theta upon one minus 10 theta इसको हमें simplify करना है और लाना है one plus sec theta cos theta तो कोई भी problem है उसको हमें solve करना है तो तरीका यह रहता है कि हम सब कुछ sin cos में convert कर लें तो left hand side में जो भी लिखा वाया है उसको हम sin cos में convert करेंगे तो यह 10 theta को लिख देते है sin theta divided by cos theta इसी तरह से जोड़े denominator है उसमें भी लिख देते है cos theta divided by sin theta और इधर जो है यह cos theta divided by sin theta और upon हो गया 1 minus इसको लिख देते है sin theta divided by cos theta यहां तक हो गया है अब चुकि इसको हमें simplify करना है तो यह भी fraction में होना चाहिए तो 1 by 1 इसको 1 by 1 लिख दिया है अब इसको आगे हम further solve करते है तो इसको जो है इसको लिखेंगे sin theta upon cos theta है तो यह तो sin theta upon cos theta ही है और upon में जो हमारे पास है वो है और जो भी divide में है इसको हम थोड़ा इस तरस लिख देते हैं ताकि समझने में आसानी रहे ज्यादा अच्छा तरीका यह है कि हम जो लिखा हुआ है numerator मे sin theta upon cos theta उसको ऐसे लिख देते हैं और फिर divide का sin लगा देते हैं और यहाँ यहाँ sin theta upon cos theta divided by यह वाला पार्ट है और इस वाले पार्ट में हम LCM ले लेते हैं तो यह बन रहा है हमारा sin theta तो यहाँ हो जाएगा sin theta minus cos theta यह हो गया sin theta minus cos theta तो यह तो हो गया यह पूरा पार्ट जो है अभी तक हमने first term को solve किया यह जो first term है पूरी यह solve हुई है यहाँ तक इसके बाद में फिर है plus का sign यह plus का sign हो गया और आगे जो भी लिखा हुआ है उसको हम आगे solve कर लेते हैं यह है cos theta divided by sin theta यह हो गया फिर divided by यह वाला part है denominator तो इसमें LCM आ रहा है यहाँ पर cos theta और यहाँ cos theta ले लिए तो यहाँ जाएगा cos theta minus sin theta यहाँ तक solve हो जाता है यह हो रहा है यहाँ पर cos theta LCM लेंगे तो cos theta minus sin theta हो रहा है यह plus है तो यह पूरा एक अलग से term हो गई हमारी है अब यह जो division का sin है उसको हम multiply के sin में convert कर लेते हैं तो अब जो next expression आएगा वो आएगा हमारे पास sin theta divided by cos theta into कर देते हैं इसको तो यह उपर चला जाएगा तो यह हो गया sin theta divided by sin theta minus cos theta तो यह हो गया sin theta minus cos theta similarly यहाँ plus का sin है और यह हो गया cos theta divided by sin theta यह multiply हो गया और यह चला जाएगा cos theta divided by cos theta minus sin theta यहाँ तक हो रहा है तो यह वाला part हमने simplify कर लिया यहाँ तक यह वाला हिस्सा इससे separated यह वाला हिस्सा हो गया this all अब यह जो part है इस part को हम देखते हैं इसको अगर संब़ हुआ तो इसको आगे वाले page पर ले लेते हैं यह हमार आगया है तो यहां तक हमने इसको simplify कर लिया है अब इसको आगे देखिए यहां sin theta minus cos theta है और यहां पर cos theta minus sin theta है तो यह इसमें से मैं मानस common ले लेता हूँ इसमें से मानस common लेता हूँ तो यह भी sin theta minus cos theta में करवट हो जाएगा क्योंकि हम जानते हैं यदि B minus A है इसमें से यदि मैं मानस common लेता हूँ तो यह A minus B में करवट हो जाएगा मानस common लिया जिए मैं इसको simplify करता हूँ तो वापस यह B minus A आएगा यानि अगर मैं इसको interchange करता हूँ तो मुझे minus sin बहाँ लगाना पड़ेगा तो यहाँ sin theta minus cos theta कर सकता हूँ लेकिन यहाँ minus sin हो जाएगा तो पहले इस expression को लिख देते हैं यहाँ हमारे पास है यह sin theta into sin theta sin square theta हो गया और upon में यहाँ cos theta है और यहाँ हो जाएगा sin theta minus cos theta और यहाँ मैं minus कर देता हूँ तो यह जो पार्ट है cos theta cos square theta है क्योंकि cos theta और cos theta का multiplication क्या हो गया यह उपर हो गया cos square theta तो उपर लिख देते हैं cos square theta divided by यह हो गया sin theta और यह जो cos theta minus sin theta इसमें से मैंने minus ले लिया है बाहर तो यह interchange हो जाएगा, तो यह हो जाएगा sin theta minus cos theta इसका यह फाइदा हुआ, यह यहाँ पर हमें थोड़ा ध्यान रखना है यह step हो में विश्यस रूफ से ध्यान रखना है अगर इसको avoid कर दिया तो काफी मुस्किल हो जाएगा क्योंकि हमें LCM एक जैसा LCM लेना ज्यादा typical हो जाएगा यदि इसको आपने same दी बनाया तो यहाँ हमने इसको same कर दिया, देखो sin theta minus cos theta यहाँ भी है और sin theta minus cos theta यहाँ भी है तो यह जैसी एक बना देते हैं उसके बाद हम LCM जब लेंगे तो थोड़ा simplified format रहेगा क्योंकि sin theta इसमें दिख रहा है, cos theta भी दिख रहा है और एक यह sin theta minus cos theta है तो यह LCM ले लेते हैं जब इसको LCM लेंगे तो यहाँ पर sin theta minus cos theta यहाँ है cos theta यहाँ है, तो sin theta से multiply हो जाएगा तो यह हो जाएगा sin cube theta और इधर यह, जब इससे divide करेंगे इसको तो cos theta आएगा और cos theta से इसको multiply करेंगे तो यह cos cube theta हो जाएगा यहाँ तक का part हो रहा है इसके बाद हम a cube minus b cube का formula लगाएगी तो हम a cube minus b cube का formula लगा सकते हैं यह एक line अलग से draw कर देते हैं यह line draw कर देते हैं और इधर जो part है, इसमें हम जो है यह a cube minus b cube आ रहा है तो a cube minus b cube का formula लगाएगी कर देते हैं तो a cube minus b cube क्या होता है यह होता है a minus b और a square plus b square minus a b यह formula है तो अब यह formula यहाँ apply करता होता हूँ तो यह आजाएगा sin cube theta minus cos cube theta यानि a sin theta है, b जो है वो cos theta है, तो accordingly यह हो जाएगा sin theta minus cos theta एक bracket में हो गया, a minus b और दूसरे bracket में आएगा into में यह into है यहाँ पर यह into है, तो a square यानि कि sin square theta और plus b तो b cos है, तो b square हो जाएगा cos square theta और plus, यहाँ minus है, तो यहाँ plus आना है यहाँ minus है, तो यहाँ plus होगा तो plus sin theta a into b, तो sin theta into cos theta तो यह हो जाएगा sin theta into cos theta, यह आ रहा है अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यह जो sin square theta plus cos square theta है, यह पूरा one हो जाएगा तो यह पूरा convert होके हो रहा है, sin theta minus cos theta into यह bracket में यह sin square theta plus cos theta one हो गया और यह sin theta cos theta हो रहा है तो यह sin theta cos theta तो यह sin cube theta minus cos cube theta है, इसकी जगा हम लिख सकते हैं sin theta minus cos theta into one plus sin theta cos theta तो यह हो जाएगा यहाँ पर sin theta minus cos theta और दूसरे bracket में लिखेंगे one plus sin theta cos theta और divide में क्या है, divide में हमारे पास है, sin theta है, cos theta है और sin theta minus cos theta है, यहां तक हो रहा है अब हम यहाँ देख रहे हैं, कि यह sin theta minus cos theta है, वो numerator में भी है और denominator में भी तो वो cancel out हो रहा है और उसके बाद हमारे पास जो expression आ रहा है, वो है one plus sin theta cos theta divided by sin theta cos theta अब हम ऐसा करते हैं, कि यह जो expression है, इसको हम ले लेते हैं यह जो one plus sin theta upon sin theta cos theta है, इसको मैं आगे दुबाना लिग देता हूँ तो इसको और लिग लेते हैं, यह जो चल रहा था, वो हो गया one plus sin theta cos theta divided by sin theta cos theta, तो यह तो था LHS तो यह हमने complete conversion कर लिया है, sin theta cos theta में, अब हम देखते है और right-hand side क्या थी? right-hand side थी, one plus sin theta cos theta, तो राइट-hand side से शुरू कर लेते हैं तो right-hand side है, वो है one plus sin theta cos theta, यह right-hand side थी, और देख लेते हैं, one plus sin theta cos theta, राइट-hand side थी, तो इस right-hand side को हम simplify करेंगे, तो इसमें भी हम इसको sin और cos में convert कर लेते हैं तो यह cos theta हो गया और इसको convert किया तो यह sin theta हो गया और इसको one upon one कर लेते हैं अब यदि मैं LCM लेता हूँ यहाँ पर तो यह आ रहा है sin theta into cos theta तो यह 1 से divide किया तो sin theta cos theta 1 से multiply किया तो वापस sin theta cos theta तो sin theta cos theta प्लस यहां डिवाइड किया तो बना रहा है अब यहां देख रहा है हम left hand side और right hand side both are equal so LHS is equal to RHS hence proved इस तरह से हमने इस वाले question में right hand side और left hand side डोनों को simplify किया है और जब simplified form को match किया तो both are found to be equal so this question this identity has been proved तो यह identity जो थी वो prove हो चुकी है next question लेते हैं हमें यह prove करना है कि 1 plus sin A और 1 minus sin A का जो ratio है उसका root लें तो वो ck plus tn A के एक वालाता है इसमें भी हम right hand side तो simplify डिखरी है left hand side से शुरू करते हैं left hand side से शुरू करेंगे पहले और इसमें चुकी sin A conversion पहले से हो रखा है तो 1 plus sin A divided by 1 minus sin A अब इसके बाद में तो simplify होने के सम्मावना लग नहीं रही है क्योंकि sin A पहले से ही in terms of sin A ही है तो किसी दूसरे trigonometric ratio में हमें convert नहीं करना है इसमें हम यह कर सकते हैं कि यह जो denominator है उसके opposite sin से यानि कि 1 plus sin A से हम numerator और denominator को multiply कर सकते हैं 1 plus sin A से हम numerator denominator दोनों को multiply कर देते हैं तो जो upper part है वो तो होजाएगा 1 plus sin A का whole square यह तो 1 plus sin A का whole square हो रहा है और जो denominator है वो हो रहा है A minus B A plus B तो यह हो जाएगा A square minus B square तो 1 square minus sin square A लेकिन 1 minus sin square A तो cos square A होता है हमने पहले भी किया है तो यह हो गया है cos square A का root और यह जो 1 plus sin A का whole square है तो यह 1 plus sin A हो गया है तो जो square का root लेंगे तो square हट जाएगा और इसको हम further simplify करते हैं तो हमारे पास result आता है 1 plus sin A divided by cos A तो यह तो हो गया left hand side अब इसी question में हम right hand side भी solve कर लेते हैं right hand side कितनी आती है तो right hand side जो है वो sin cos की terms में नहीं है तो उसे भी हम sin cos की term में express कर लेते हैं तो right hand side में लिखावा है ck plus tan A तो इसमें हम ck को लिख देते हैं 1 upon cos A और इस tan A को लिख देते हैं sin A upon cos A क्योंकि sin A की value होती है sin A upon cos A अब यहां हम देख रहे हैं कि यहां हम LCM ले सकते हैं आसानी से तो cos A जब LCM लेंगे तो यह बनेगा 1 और यहां cos A LCM लिया तो यहां बचा sin A तो हम यहां देख रहे हैं कि right hand side जो है 1 plus sin A upon cos A है और left hand side भी 1 plus sin A upon cos A है तो हमने दोनों ही left hand side और right hand side को simplify किया तो पाया कि simplified form दोनों की equal है तो इस तरह से जो है वो आसानी से यह result भी prove हो जाता है अब एक next question लेता है यहां prove करना है कि sin A plus cos A का whole square plus cos A plus sin A का whole square is equal to 7 plus 10 square A plus coat square A अब इस question को prove करें तो यहां हमें पता है कि जो 6 square A है उसको मैं बाद में 1 plus 10 square A लिख सकता हूँ इसी तरह से cos A उसके square को में 1 plus coat square A लिख सकता हूँ तो हम directly जो left hand side है उसमें जो भी part देख रहे हैं आप A plus B whole square तो A plus B whole square का हमारे पास जो formula है वो हम apply करेंगे और वो होता है A square plus B square plus 2 A B यह जो formula होता है यह हम apply करेंगे इसको open करने के लिए तो यहां sin A plus cos A का whole square है तो square of first term तो sin A का whole square हो गया sin square A plus second term अब यहां है cos A तो cos A का square हो जाएगा cos square A और फिर two times of first and second term तो first term है sin A और second term है cos A तो sin A into cos A के हो गया तो यह तो हुआ first term जो sin A plus cos A whole square A का whole square हो गया है इसी तरह से जो second है उसको भी open कर लेते हैं तो cos square A plus cos square A plus 2 cos A sec A यह इसको open करने पर आएगा क्योंकि square of first term plus square of second term plus two times of first and second term अब इसमें हम जो यहां term देख रहे हैं जो sin square A है और इदर जो cos square A है इसको मैं एक जगे लिख देता हूँ तो यह लिख दिया मैंने sin square A plus cos square A यह तो मैंने एक जगे लिख दिया है जो भी term sin square A और cos square A थी उनको यह जगे लिख दिया है और दूसरा हम काम करते हैं कि इसमें जो cos square A है cos square A को मैं लिख देता हूँ one plus quote square A जो मैं कर सकता हूँ क्यों cos square A की जो value होती है cos square A की जो value है वो होती है one plus quote square A तो यह भी हो गया conversion इसके बाद हम यहाँ देखते है तो यह जो 2 sin A और cos square A है cos square A की जगे लिख सकता हूँ one upon sin A तो यह part भी हो गया है similarly यहाँ देखे हम कि यह जो c square A है इस c square A को मैं लिख सकता हूँ one plus ten square A क्योंकि c square A जो होता है one plus ten square A के equal होता है तो यह conversion भी हमने कर लिया है इसके बाद जो last term हमारी बची है उसको मैं लिख सकता हूँ plus 2 cos A into यह 1 upon cos A यह 1 upon cos A हो जाएगा क्योंकि 1 upon cos A होता है यहां तक जब हो जाता है तो इसमें sin A, sin A से cancel हो रहा है cos A जो है, cos A से cancel हो रहा है यहां sin square A plus cos A A 1 हो गया है तो यह जो भी part आ रहा है हमारा यहां वो हो गया 1 similarly यहां पर हम देखें कि यह जो part देख़रहएं यहां पर यह वाला part भी क्या हो रहा है, 1 हो रहा है तो इस वाले part को भी मैं highlight कर लेता हूँ यह जो part है वो बास में यह भी solve होगा और इसी तरह से ये जो पार्ट है इस पार्ट को भी थोड़ा highlight कर लेते हम इसको मैं इस से highlight कर लेता हूँ ये जो पार्ट है ये simplified होने पर कितना आ रहा है वो भी हम लिख लेते हैं चलिए तो ये तो हो गया 1 ये bracket में 1 लिख देता हूँ ये तो 1 हो गया प्लस यहां हमारे पास है 1 प्लस कोट स्क्वाइर ए है ये वाला पार्ट है ये green colored part हमारा ये आ रहा है ठीक है ये green colored part है हमारा और इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं ये जो पार्ट है ये हो गया हमारा 2 तो ये जो हमने underline कर रखा है ये इस से वाला part हो गया इसके बाद आगे बढ़ते हैं ये जो part देख रहे हैं वह हो गया 1 प्लस 10 स्क्वाइर A ये एजिटीचे जो हमारा पहले से ही है ये वाला part हो गया तो ये हो गया इसके बाद आगे जो part है ये पूरा soul होने पर हो रहा है 2 तो यह पूरा का पूरा ही हो गया है टू यह पूरा पार्ट टू है यह जो पार्ट आ रहा था वो टू है तो यहां से आप देख सकते हैं यह जो पार्ट है तो 1 है यह 1 प्लस कोटी स्क्वाइर A है यह जो पूरा सॉल करने पर आ रहा है टू इसके बाद यह 1 प्लस 10 स्क्वाइर A है और यह पूरा सोल होने पर हो गया 2 अब यदि मैं इसमें जो भी नियुमरिक पार्ट है उसको इकटा करता हूँ 1 प्लस 1 2 2 4 5 और 2 7 तो यह 7 हो जाएगा प्लस यहां हमारे पास यह 10 स्क्वाइर A यहां है अब एक और क्वेशचन है कि 1 प्लस 10 स्क्वाइर A अपॉन 1 प्लस कोट स्क्वाइर A जो है वो 1 मानस ने का ओल समीजर A कोट होता है और इसको भी यहें हम सिंप्पाइर करते हैं तो वापस यह 10 स्क्वार A में करनूट होता है तो हम शुरू करते हैं तो यहां जो यह 1 प्लस प्रूफ शुरू कर रहे हैं और इसमें हम यह जो expression है यही से शुरू करते हैं 1 प्लस 10 स्क्वाइर A डिवाड़ बाई 1 प्लस कोट स्क्वाइर A अब यहां पर हम किसी A को ही जो है चैंज कर लेते हैं क्योंकि हमें final answer 10 में लाना है तो यह जो कोट है उसी को हम convert कर लेते हैं तो यहां लिखावा 1 प्लस 10 स्क्वाइर A और upon में जो 1 प्लस यह जो कोट स्क्वाइर A है उसको मैं कर देता हूँ कोट को लिख देता हूँ 1 upon 10 और इसकाफूल स्कॉायर है, तो इसको यहारे मैं में फर्दर स्थार करताूर तो यहां जाएगा, ब्लस यहां बन जाएगा इंटू 10² A divided by 1 plus 10² A क्योंकि यह नीचे 10² A plus 1 उसको मैं 1 plus 10² A लिसकता हूँ और यह 1 plus 10² A इसमें कैंसेल आउट हो रहा है हम देख रहे हैं कि यह पूरा पार्ट इसको सोल करने पर यह पूरा जो है वो 10² A में कन्वर्ट हो रहा है तो यह जो part है वो तो 10 square A में convert हो गया, अब हम लेते हैं second part को, यानि यह वाला part है, इसको भी हम solve करते हैं, कितना आता है, तो यह हम next phase पर करेंगे, 1 minus 10 A upon 1 minus quote A, तो यह 1 minus 10 A upon 1 minus quote A, इसका जो whole square है, इसको हम simplify करेंगे, देख लेते हैं, 1 minus 10 A upon 1 minus quote A क whole square है, इसको हमें simplify करना है, तो इसको simplify करने के लिए, तरीका वह यह 1 minus, यह तो 10 A रहने जाते हैं, इसको हम disturb नहीं करते हैं, और यहां जो है, इसको 1 upon 1 और इसको लेते हैं, 1 upon 10 A कर देते हैं, और फिर हम इसका whole square है, जो बाद में करेंगे, तो यह तो हो गया, 1 minus 10 A और यहां upon में, यहां LCM आ रहा है 10 A, तो यहां हो जाएगा 10 A minus 1, यह वाला part आ रहा है, और यह अलग है, और इस पूरे का whole square अलग से है, अब हम इसको further solve करते हैं, तो यहां कर लेते हैं, तो यह आ रहा है हमारे हो, यह है 1 minus 10 A का whole square हो रहा है, 1 minus 10 A का whole square, divided by, यहां हो रहा है 10 A minus 1 का whole square, into, यह जो नीचे आएगा 10 A का whole square आएगा, उसको में उपर ले जाता हूँ, यहां हो जाएगा 10 square A, अब यहां पर हम इस वाले part में हम देखते हैं, यह तो उपर तो ठीक है, 1 minus 10 A का whole square ही ठीक है, और into यह 10 square A भी अपनी जगर ठीक ह जो denominator में है, उसमें हम जो technique काम में ले रहे हैं, वो वही है, कि जो B minus A होता है, उसको मैं ऐसे लिखता हूँ, minus को मैं लेके A minus B, तो यह जो नीचे है, उसमें मैं ऐसे कर देता हूँ, 1 minus 10 A, minus times of 1 minus 10 A कर देता हूँ, उसका whole square कर देता हूँ, यह वाला part यह है, तो ऐसा हम कर सक करेंगे वार्पस ही हो जाएगा तो यह part ये वन- मानस 10a का तो यह गाय है 20-101 स्क्राइब पान है युः- ten a का हो ट्रुत हो गया और ये अग्रमिंग से मादस ट्रमk यह मंनस तक स्क्राइब अब यहां 1-10A का HOLY SQUARE NUMERATOR में निम्रेटर में लिए तो Cancel OUT हो गया और जो MINUS 1 का HOLY SQUARE 1 हो रहा है यह पूरा-पूरा ी 10SQUARE A में convert हो गया है तो हमने देखा कि यह जो वन MINUS 10A upon 1-1 COTKA HOLY SQUARE यह भी 10 square A में convert हो रहा है और यहां जो 1-10 square A upon 1-10 square A upon 1-9 square A यह यहां हम चाहें तो यह जो पार्ट है इसको हम दूसरी तरीके से भी कर सकते हैं यहां हम यूँ भी कर सकते हैं कि जो 1 प्लस 10 स्क्वाइर A है उसको लिख दें सेक स्क्वाइर A जो हम जानते हैं और इसको लिख दें कोसेक स्क्वाइर A यह हम कर सकते हैं और X 2 A का reciprocal X 1 A का reciprocal होता है इसको पर लिग लेते हैं और X 1 A जो QOC का reciprocal होता है तो यह down में आजाइगा और इसको मैं further sort करूं तो यह X 1 A का uns 2gae ही है और यह 10 A का curb हो गया तो यह इसे फरस्ट पार्ट है वो हम हम ऐसे भी 10 square a तक पहुंच सकते हैं, तो this is one way और this is another way, तो कैसे भी करके हम 10 square a पहुंच सकते हैं, लेगिन यहाँ यह ठीक तरीका है कि इसमें हम क्या करें, कोट को ही convert करें 10 में, और बाकि सब कुछ 10 में है तो answer 10 में आई जाएगा, इसमें हमने यह किया कि जो भी कोट है उसको हमने convert कर दिया, और फिर बाद में simplify किया, सब कुछ 10 में आने के बाद जब simplify किया तो 10 square a आ रहा है, तो इस तरह से यह question भी solve हो जाता है, अब एक और question लेत हम स्वरू करते हैं, तो प्रूफ लेते हैं, और इसमें जो left hand side है वहाँ से शुरू कर रहा हैं, left hand side में जो भी terms है, उनको sin and cos में convert कर लेते हैं, तो left hand side में यह cos a है उसको लिएते है 1 upon sin a और यह जो sin a है उसको कर देते है sin a upon 1 और इदर जो right hand side में यह जो part है cos a है उसको लिएते है 1 upon cos a और यह हो जाएगा cos a upon 1 यहां तक problem नहीं है इसके बाद जब हम इसको आगे further simplify करते हैं तो हमारे पास result आएगा यहां lcm आ रहा है यह part हम थोड़ा इदर ही कर लेते है इदर ही हम solve कर लेते है तो यहां lcm आ रहा है sin a और यह जाएगा 1 minus sin square a तो यह हो गया 1 minus sin square a similarly इदर भी जब cos a lcm आ रहा है तो यह बन जाएगा 1 minus cos square a 1 minus cos square a अब हम जानते हैं कि 1 minus sin square a तो होता है cos square a तो यह हो जाएगा cos square a divided by sin a into यह हो रहा है sin square a divided by cos a अब इसमें एक cos a cancel out हो रहा है एक जो cos a है उसको मैं यहां से cancel out कर सकता हूँ similarly जो एक sign है वो इससे cancel out हो रहा है तो जो result है वो आ जाएगा sin a into cos a तो यह तो होगी left hand side अब right hand side की बात करते हैं right hand side में लिखावा 1 upon 10 a plus coat a तो हम इसको भी simplify करेंगे तो यह लिखावा 1 upon 10 a plus coat a तो इसको शुरू करते हैं right hand side जो है 1 upon 10 a plus coat a है इसमें हम value substitute कर देते हैं 10 a or coat a in terms of sin a cos a तो हम जानते हैं कि 10 a जो है वो होता है sin a divided by cos a और जो coat a होता है cos a divided by sin a तो यह formula जो हमें याद होगा तो हम आसानी सिसा कर सकते हैं फिर लिखेंगे 1 upon यहाँ lcm ले सकते हैं तो lcm आ रहा है sin a cos a तो यह जो है cos a से डिवाइड किया तो आया sin a sin a से इसको में डिवाइड किया तो आ गया sin square a प्लस sin a से डिवाइड किया तो cos a cos a into cos a हो गया cos square a अब यह जो है one upon में है तो यह उपर चला जाएगा sin a cos a divided by sin square a plus cos square a लेकिन sin square a plus cos square a तो one होता है तो यह हो गया sin a into cos a divided by one तो sin square a plus cos square a इस पूरे की जगे जो है हमने यहाँ पर one substitute कर दिया है तो यह result finally आगया हमारे पास sin a into cos a यह तो था right hand side और जो left hand side है वो देखते हैं क्या थी left hand side थी sin a cos a तो इसको भी मैं लिख देता हूँ यहाँ पर left hand side जो थी वो क्या थी sin a cos a थी यह left hand side थी तो left hand side और अभी हमने रही है तो left hand side और right hand side both are found to be equal LHS is equal to RHS hence result proved hence जो result है वो क्या हो गया है प्रूव हो गया है hence proved इस तरह से हम आसानी से result को prove कर सकते हैं यह result जो है आसानी से prove हो गया है तो इस प्रूप में हमने क्या किया कि जो भी expression था left hand side और right hand side सबको हमने sin और कोस में convert किया है simplify किया है जहाँ पर identity apply हो सकती है यहाँ पर विशेश रूफ से आपको ध्यान रखना है कि यह जो one minus sin square a है यह cos square a होता है यह हमने identity apply करी direct इसी तरह से one minus cos square a है वो sin square a होता है यह भी मैंने direct identity apply करी है तो यह result याद रहते हैं तो यह थोड़ा आसानी से जल्दी solo जाता है और फिर simplify किया तो left hand side in terms of sin a co से यहाँ तक simplified होगी इसके आगे हम simplify नहीं कर सकते right hand side में लिखावा one upon 10 a plus quota तो उसको भी हम अलग से simplify कर लेते हैं in terms of sin a co से और हम बाते हैं कि वो भी sin a co से आ जाता है तो right hand side और left hand side जो विक्कोल आ गई तो इस तरह से result प्रूव हो जाता है तो यह तरीके होए trigonometric identities को काम में लेकर question हम किस तरह से solve करेंगे जो भी proof best question है उनको हम किस तरह से solve करेंगे thanks for watching this video